चीज़ ऐसी बनाई है कि मुंह में रखते ही घुल जाए और स्वाद ऐसा कि कोई भूले भूल ना पाए। आपने कभी सोचा है कि अगर दही और कॉफ़ी को मिलाएंगे तो क्या बनेगा? ना तो कोई लस्सी, ना आइसक्रीम, ना ही कोई केक। बस देखते रहिए, धीरे धीरे आप सब समझ जाएंगे और देखने के बाद मेरी गारंटी है कि बिना बनाए आप रह नहीं पाएंगे। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, Eat Yammiecious पर आपका स्वागत है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फिर चलिए जल्दी से हम ये हमारी स्पेशल वाली रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले जिस भी बर्तन में हम इसे बनाएंगे उसे हम पहले ग्रीस करके तैयार कर लेंगे। मैं यहाँ पर केक टिन का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कोई भी किसी दूसरे बर्तन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें इसे बस तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेना है और सेफ्टी के लिए मैं इसमें ये इस तरह के पार्चमेंट पेपर को भी लगा रही हूँ ताकि जो भी चीज़ इसमें से बनेगी वो आसानी से बाहर भी आ जाएगी। तो इस पर भी मैंने हल्का सा तेल लगा लिया है। तो अब हम लेंगे एक मिक्सिंग बाउल और इसमें हम सबसे पहले डालेंगे दही। तो ये मैंने एक कप भर के दही ली हुई है, ये ताज़ा दही है, ज़्यादा खट्टी नहीं है और घर की जमाई हुई फ्रेश दही है। दही से हम ये चीज़ बनाने वाले हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी, तो आप इसको ज़रूर से एक बार घर पर बनाएं। यहाँ आपको बस ये देख लेना है कि दही गाढ़ी होनी चाहिए, इसमें पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आपको लगे कि दही में पानी ज़्यादा है तो किसी पतले से कपड़े में बांध के आप इसको रख सकते हैं और बाकी का जो पानी है वो निकाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने जो दही ली है वो अच्छी खासी गाढ़ी दही है, तो मैं बस इसको अच्छे से इस तरह से फेंट रही हूँ। दही को हमें अच्छे से फेंटना है और स्मूथ कर लेना है। ये देखिए, दही को अच्छे से फेंटने के बाद ये कुछ इस तरह से हो जाएगी। तो अब हम इसमें डालेंगे मिल्क मेड यानी कि Condensed Milk. ये मैंने तीन चौथाई कप भर के घर पर ही बनाया हुआ Condensed Milk लिया है। आप चाहें तो मार्केट वाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे एक तो दही में मिठास भी आएगी और साथ ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी स्वाद भी आएगा। तो ये गाढ़ा सा, मीठा सा, टेस्टी सा जो मिल्क मेड है ये हम दही में डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। फिर इसके बाद इसमें हम थोड़ी चीनी भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने चीनी को पीस कर उसका पाउडर लिया है और ये मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच। एक तो हमने इसमें Condensed Milk भी डाला है और जो दही मैंने ली है वो अच्छी फ्रेश दही है, तो ज़्यादा खट्टी नहीं है, इसलिए मैंने इसमें सिर्फ ये दो चम्मच चीनी का पाउडर डाला है। अगर आपकी दही थोड़ी ज़्यादा खट्टी है तो उस हिसाब से आप इसमें चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्का सा खट्टा मीठा टेस्ट इसका बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगेगा। अब इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए मैंने क्या किया है कि काजू का पाउडर लिया है। तो ये दस से बारह काजू मैंने मिक्सी में पीसकर पाउडर बना कर लिया है। ये काजू का पाउडर भी इसमें डाल देंगे और इसे भी मिला लेंगे।
अब कॉफ़ी का क्या करना है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये कॉफ़ी का एक पाउच लिया है। ये पूरा पाउच नहीं लेना है हमें, सिर्फ एक टीस्पून भर के कॉफ़ी लेंगे। इंस्टेंट कॉफ़ी आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इसे हमें हल्के गुनगुने दूध में घोल कर लेना है। तो ये वन फोर्थ cup गर्म दूध मैंने इसमें डाल दिया है और फिर इसे मिला लेंगे, जिससे कि जो कॉफ़ी है वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगी। और अब इस कॉफ़ी वाले दूध को हम इस दही वाले मिश्रण में डाल देंगे। इस टाइम पर ये ठंडा होना चाहिए, गर्म दूध इसमें ऐड नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखें। और बस इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे। तो ये लीजिए, यहाँ पर मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है और ये हमारा जो मिश्रण है वो पकाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो इस मिश्रण को हम इस केक टिन में भर लेंगे और ऊपर से गार्निश करने के लिए मैंने यहाँ पर पिस्ता की कतरन ली है। ये मैं इस पर इस तरह से फैला रही हूँ। आप चाहें तो इसे प्लेन भी रख सकते हैं या फिर अपने पसंदीदा ड्राई फ्रूट्स की कतरन आप इस मिश्रण में भी मिलाकर रख सकते हैं। तो अब हमें इसे अच्छे से कवर करना है क्योंकि हम इसको भाप में पकाने वाले हैं। तो जो पानी है वो इसके अंदर ना जाए, उसके लिए हमें इसे अच्छे से कवर करना होगा। तो यहाँ पर मैंने एल्यूमिनियम फॉइल से इसे कवर किया है। आप किसी भी ढक्कन से या प्लेट से भी इसको कवर करके ले सकते हैं। अब भाप में पकाने के लिए मैंने कढ़ाई में दो गिलास पानी गर्म किया है और उसमें इस तरह से एक जाली को रख दिया है ताकि ये जो केक टिन हम इसमें रखेंगे वो आराम से इसके ऊपर रह जाएगा। तो सावधानी के साथ इसे हमने इसमें रख दिया है। गैस के आंच को मीडियम कर देंगे और इसे हम 20 मिनट तक ऐसे ही भाप में पकने देंगे। अगर आप चाहें तो इसे छोटे-छोटे पोर्शन में बनाने के लिए इस तरह की जो खाने वाली स्टील की कटोरियाँ होती है उसमें भी बना सकते हैं। बस स्टील की कटोरी को आपको तेल से अच्छे से ग्रीस करना है और मिश्रण भरने के बाद अपने पसंदीदा ड्राई फ्रूट से गार्निश करना है और इसे भी हमें भाप में पका कर लेना है। 20 मिनट पकाने के बाद हम गैस की आंच को बंद कर देंगे और फिर उसके बाद हमें इसे पहले थोड़ा ठंडा कर लेना है और बाहर निकाल लेना है। तो ये देखिए, अब तक तो आप समझ गए होंगे कि हम बंगाल की फेमस bhapa doi बना रहे हैं, वो भी कॉफ़ी वाले स्पेशल फ्लेवर में। तो यहाँ पर मैंने कटोरियों को भी अच्छे से स्टीम कर लिया है और अभी ये क्या है कि बहुत ज़्यादा गर्म है और काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी है। तो अगर आप चाहें तो इसको गर्मा गर्म इंजॉय कर सकते हैं, लेकिन इसका असली मज़ा ठंडा ठंडा खाने में ही आता है। तो हम क्या करेंगे कि इसको पहले नॉर्मल टेम्परेचर पर ठंडा कर लेंगे और उसके बाद इसको दो तीन घंटों के लिए फ्रीज में रख देंगे और ठंडा ठंडा फिर इसको सर्व करेंगे।
ठंडा होने के बाद ये जो Bhapa doi है ये अच्छे से सेट भी हो जाती है। तो अब मैं आपको इसे डिमोल्ड करके भी बताऊंगी। तो ये देखिए, आप ठंडी ठंडी कॉफ़ी के फ्लेवर वाली ये Bhapa doi देखने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रही है। इसको बस हमें साइड से थोड़ा सा स्क्रैप कर लेना है और फिर किसी भी प्लेट में पलट करके बाहर निकाल लेना है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी सॉफ्ट और जालीदार इसका टेक्सचर लग रहा है। बस ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता की कतरन से इसे और गार्निश कर देंगे और फिर मैं आपको इसे कट करके भी दिखाती हूँ। काटने से ही पता चल रहा है कि काफ़ी अच्छे से ये सेट हुई है और काफ़ी सॉफ्ट भी बनी है। और इस चीज़ की मैं गारंटी लेती हूँ कि इसके आगे आप आइसक्रीम भी भूल जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और टेक्सचर देखिए एकदम क्रीमी भी है और बहुत ज़्यादा मस्त लग रहा है। तो बस देर किस बात की, जल्दी से आप भी इसे बनाइए, खाइए, सबको खिलाइए और सबसे तारीफ़ें पाइए। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसे शेयर करें ताकि सभी इसे खाएं और इसके मज़े उठाएं। और हमारे चैनल Eat Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको इसी तरह की रेसिपीज़ मिलती रहें। और नए रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। टिल then enjoy this ठंडी ठंडी bhapa doi and thanks for watching Eat Yammiecious.